प्रतेग विद्याले में बालक वावालिकाओं के लिए अलग-अलग साफ वस्वक्ष सवचाले होना चाहिए परन्तु बड़े अपसोच की बात है कि जनपत जाउनपूर रामनगर बलाग के बासापूर प्राथमिक विद्याले में पिछले दो साल से सवचाले खराब छती ग्रस्त होने के कारण लगु सहित 104 बच्चों को सवचाले के लिए काफी समस्या का सामना करना पड़ रहा है बिद्याले में नावंकन तो ऐसे 104 का है और लगभग 65 से 70 तक उपस्ती हमारे यहां रहती है सवचाले हमारे यहां लगभग 2 शाल से बंद है और इसके पूरे सिट तोट गई हैं और दरवाजे जो हैं कुछ अराजक तत उसको उखाड ले गए हैं बंद रहने से विद्याले के बच्चों के लिए बहुत बड़ी समश्या है कि वह सौच के लिए उनको जाने के लिए कोई उप्यूब तस्थान नहीं है दूसरी बात यहां कि साफ सफाई के लिए वह अगल वगल गंदगी करेंगे तीसरी बात यह है कि यह सौचाले यदि चमिने लगेगा तो हमारे बच्चों के साफ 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 में जो महिलाएं भी हैं उनके लिए भी सुविधा जनकी होगा लेकिन सरकार अभी इस पर को लिए नहीं है पढ़कर क्या बनना चाहते हैं तीजर कि यह सोचाले कब से बन पड़ा है दोच पॉच के लिए आपनों कहां जाते हैं बाहर बाहर जाने से क्या दिक् photi आती है साफ यह सोचाले बन जाने से क्या फैदा होगा वीटा सोचाले में सरॉम नहीं हागी पाने मिलेगा ये हैँ कि सौच के लिए जिसको भी जाना पड़ता है चाहे स्टाप हो या बच्चे उन चाहे कोई भी वहोस को परिसानी होती है वह प्यूक तस्थान नहीं मिल पाता कि वह सौच के लिए कहीं जा सबीवा करें विद्ध्याले की तरफ से प्रयास किया गया स्वाई कि लिए किया गया जो भी अप्लीकेशन हो सकता है वो दिया गया लेकिन अभी तक इस पर कोई कारवाई नहीं हुई है याद आप परवा देंगे तो अच्छी बार मैं चाहती हूँ कि इस विद्यालय का सोचालय बनाया जाए जिसे से इन बच्चों की समस्या दूर हो सके मैं वीडियो देखने वाले आप सभी दर्सकों से अफिल करती हूँ कि जाउनपुर जिले के बीएस से जिनका मुबाइल नंबर चौरानबे तिरपन डबल जीरो एक तालिस तिरानबे पर काल करके दबाव बनाए ताकि इनकी समस्या दूर हो सके मैं उसा पटेल जाउनपुर जिले के उत्तरफरदेश इंडिया नहट के लिए